ये शक्कर सबसे खतरना चीज है जो कफ बादी है कफ की विक्रती का सबसे बड़ा कारण है शक्कर आपको एक इंट्रिस्टिंग बात बताओ भारत में जब से शुगर प्रडक्शन हुआ तबी से लोग ओवर बेट हुए ये बहुत बड़ी रिसर्च मैंने इस रिसर्च में बारे साल खराब किया हुए पूरे डेटा इकटे किये भारत देश के शुगर प्रडक्शन जब से इस देश में हुआ और चीनी खाना हमने जब से शुरू किया ओवर वेट हम तभी से हुए उसके पहले भारत में कोई ओवर वेट नहीं था जब तक शुगर नहीं आई थी तब तक ये बेश ओवर वेट नहीं था जब से शुगर आई सब मोटे मोटे हो गए सब के पेट बाहर निकलना शुरू हो गए ये सब शुगर का दुश्परिनाम है आप पूछोगे क्यों ये जो शक्कर है ना ये कभी भी डाइजेस्ट नहीं होती है और जो चीज डाइजेस्ट नहीं होती वो टॉक्सिक वेस्ट में कनवर्ट होती है और ये शक्कर जब टॉक्सिक वेस्ट में कनवर्ट होती है तो कॉलस्ट्रोल बढ़ता है और मुटापा खाना शुरू होता है शक्कर के बारे में सरल बात एक पताताओं जो आपको समझ में आये जल्दे से हम खाना खाते हैं लुझ में या दिनर में कितना भी हम खाना खाएँ सपोस हमने 200-300 ke bırahm खाना खाया लगबग इतना ही हम खा पाते हैं उतना खाना खाने के बाद थोड़ा सा गुल खाईए गुल एक ग्राम तो यह जो एक ग्राम गुल आप में खाया यह आपके पूरे भोजन को विदिन फोर आपर चार घंटे में 100% डाइजिस्ट करा दे थोड़ा सा गुल गुल जो है ना बहुत बड़ा पाचक डाइजेस्टर है बहुत बड़ा गुल और आपने जो खाना खाया 200-300 ग्राम इसके पीछे आधा चम्म शुगर खा लीजे अब ये खाना आपको 8 घंटे तक हजम नहीं होगा शुगर खा ले तो और जितना भोजन आपने किया है इसकी पूरी इनर्जी हाफ टी स्पून शुगर को डाइजेस्ट करने में खर्च हो जाए शुगर उपी खराब मत खाये शुगर में सबसे बड़ी खराबी जानते ही क्या है जो केमिकल शुगर को बनाने में इस्तेमाल होते हैं सबसे खराब केमिकल इसे एक सलफर नाम का केमिकल है जिसके बिना कभी भी शुगर बन नहीं सकती और सलफर जो है पॉईसन है जहर है और वैसे भी शुगर इतनी महंगी है शक्कर इतनी महंगी है पचास रुपई कितो हो गई है क्यों आप दिमाग खराब करते हैं उसको खाता के बन करीए उससे अच्छा गुड़ लाइए गुड़ और गुड़ तो बाजार में अच्छा है शुगर से तो सस्ता है और गुड़ से भी अच्छी एक चीज मिलती है महाराश्टों में काक काकवी काकवी अब तो जानते हैं ना काकवी वह तो सबसे अच्छी काकवी को चार में डालिये काकवी की का मिठाई बनाएँ लड़ों बनाएए शीरा बनाएए काकवी से सब बनता है तो या तो गुड़ लाईए नहीं तो काक्वे लाईए और गुड़ जब आप खरी देंगे बाजार से तो भ्यान से गुड़ खरी दिये जो जादा वाइट कलर का है सफेग वो गुड़ मत लाईए वो निर्मा वोशिंग पाउदर से बनाए बहुत खराब है तो कौन सा गुड़ लाई जो थोड़ा काला काला दिखता है गेहरे रंग का होता है डार कलर का होता है लाल लाल दिखता है दिखने में जो अच्छा नहीं लगता है वही गॉड़ में क्वालिक